हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो बेटा आज हम आपके लिए लेकर आए हैं strategy video for general science, जिसमें मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूं हमारा बायोलॉजी का पोर्शन। तो बेटा देखो, बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है NDA एस्पिरेंट्स के लिए खासकर, जिसको उसमें हमेशा हर किसी को डर लगता है, बट इसमें कुछ डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि आप इसके सारे टॉपिक्स जो हैं आपने ऑलरेडी टेंथ क्लास तक किए होते हैं। अब बस आपको क्या चाहिए, एक प्रॉपर डायरेक्शन एंड रिवीजन, ठीक है। तो उसी डायरेक्शन को हम देखते हैं आपको करना कैसे है। तो मैंने यहाँ पर आपके लिए चार टॉपिक्स लिखे हैं बेटा, cell, tissue, common disease and then classification of living organism. ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको काफी मार्क्स सिक्योर करवा सकते हैं बायोलॉजी पोर्शन के अंदर। जैसे सबसे पहले चैप्टर है हमारा सेल, तो सेल के अंदर आपने क्या पढ़ना है, डिस्कवरी बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए, ठीक है। Then eukaryote और प्रोकैरियोट सेल के अंदर क्या डिफरेंस है, वैसे ही एक एनिमल सेल और प्लांट सेल में क्या डिफरेंस है, जिस पर आपसे इस बार भी क्वेश्चन पूछा गया था, इवन हर बार ही पूछा जाता है, ठीक है। Then है बेटा सेल ऑर्गेनलीज, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, mitochondria is the power house of the cell, ribosomes क्या है, न्यूक्लियस क्या है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Now next chapter है बेटा आपका टिश्यू, जिसमें आपको क्या पढ़ना है, एनिमल टिश्यूज के बारे में जितने भी मेन चार टाइप के टिश्यू हैं जो आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही प्लांट टिश्यूज, उसमें कौन से हैं, लाइक परमानेंट टिश्यू है या मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, आपने टर्म सुनी होगी जाइलम फाइबर्स, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, वो सब आप इसमें ही पढ़ने वाले हैं, ठीक। फिर आता है बेटा कॉमन डिजीज, ये आपको पता ही है, जितनी भी आपकी बैक्टीरियल डिजीज हैं लाइक ट्यूबरक्लोसिस है, टाइफॉइड है, वायरल डिजीज है, ठीक है, फंगल डिजीज हैं, और जो भी आजकल चली हुई है, लाइक आप कह लीजिए कोविड, ठीक है, डेंगू आजकल कितनी चली है, तो उसका causative agent, mode of transmission कैसे वो होता है, इतना आपको पता होना चाहिए। Then आ जाती है आपकी deficiency disease, means related to कि आपके अंदर कोई भी विटामिन की डेफिशिएंसी है तो उससे कौन सी डिजीज होगी, जस्ट आपको नेम एटलीस्ट पता होनी चाहिए उनके। फिर है बेटा कुछ genetic disorders like haemophilia, sickle cell anaemia, इन सब का आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए ये क्या है और कैसे होते हैं, ठीक है। लास्ट है बेटा आपका क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिसमें आपको पढ़ना है किंगडम्स के बारे में, फाइलम के बारे में, क्लास के बारे में, ऑर्डर के बारे में। सबसे पहले इनका मतलब पता होना चाहिए। Then आप पढ़ेंगे kingdom, Monera, Protista, fungi, animal kingdom and last में हो जाएगा आपका प्लांट किंगडम।
तो ये कुछ चार ऐसे टॉपिक हैं जो मतलब काफ़ी ज़्यादा मार्क्स सिक्योर करवा सकते हैं अगर आप एटलीस्ट इन्हें कर लें, ठीक है। और रही बात बेटा स्ट्रैटेजी की, तो ये एक स्ट्रैटेजी नहीं है, ये बेसिकली डायरेक्शन है आपको कि आपने syllabus स्टार्ट कैसे करना है। बच्चों को यही नहीं पता होता कि हमने स्टार्ट कहाँ से करना है। तो ये आपकी क्या है बेटा, एक डायरेक्शन है ताकि आप सफलता की तरफ बढ़ो, ठीक है। अब सफलता की एक खास बात है कि वो किसी को भी एक दिन में नहीं मिलती, बट ये भी है कि जो मेहनत करता है उसको एक दिन मिलती ज़रूर है। Thank you.
जय हिंद बच्चों। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप आने वाले टाइम को यूटिलाइज करेंगे और अपने nda की प्रिपरेशंस और केमिस्ट्री जो कि एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्यों नहीं करेगा? 12 से 15 क्वेश्चन आते हैं भाई। अगर हम केमिस्ट्री की स्ट्रेटेजी को लेकर बात करें तो पहले आपको ये तो पता होना चाहिए कि आखिर हम ये स्ट्रेटेजी देख क्यों रहे हैं। क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारे 12 से 15 सवाल सही तरीके से निकल जाए, अच्छे तरीके से निकल जाए? तो बेटा अभी हाल ही में जो पेपर हुआ है और इतिहास में जितना भी हमने nda का एक पैटर्न देखा है तो वो 12 से 15 क्वेश्चन तो देता ही देता है। तो आपका क्या फर्ज बनता है कि अगर उसको हम एक रणनीति सीख लें कि उसको कैसे किया जाए, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें ज्यादा इंफेसाइज किया जा सकता है, कौन लर्निंग वाला ज्यादा है, कौन रटने वाला ज्यादा है, कौन उसमें न्यूमेरिकल अप्रोच ज्यादा है, तो भैया अपना लाइफ फंडा एकदम सिंपल हो जाएगा और nda के लिए हम लोग एग्जाम को फोड़कर आने की तैयारी कर पाएंगे। तो यहां पे आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है, आपके पास कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं जिन पे आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है, जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर। अच्छा, कई बच्चों को तो ये नहीं समझ में आता कि सर नाइन टेंथ का ज्यादा पढ़ें, इलेवन ट्वेल्थ का ज्यादा पढ़ें। नाइन टेंथ का ठीक ठाक प्रोपोर्शन पे रहता है, इलेवन ट्वेल्थ का फ्यू टॉपिक्स जो कि ऊपर ऊपर से यानी कि छू कर निकल जाते हैं, लेकिन उसको छूना भी और ज्यादा डीप में भी नहीं जाना है, यानी कि बेसिक्स पता होने चाहिए। अगर आप नहीं भी पढ़ोगे तब भी आपका घाटा है, और अगर आप बहुत ज्यादा पढ़ोगे तो आप फिर syllabus नहीं कर पाओगे, तो उसमें भी आपका घाटा है। तो सोच समझ के एक वेल प्लान्ड तरीके से आपको चीजें को आगे दौड़ानी है। उसके लिए मैं थोड़ी सी मदद कर देता हूं। जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर पर फोकस करो, मतलब किसने क्या डिस्कवरी करी, किस तरह से डिस्कवरी करी, और फिर सेकेंडली इसके न्यूमेरिकल्स बेसिक लेवल पे, बेसिक लेवल पे जैसे अगर सिंपल मान लो कि तुम्हें एच दिया है, न्यू दिया है, ई निकालना है तो इक्वल टू एच न्यू, ठीक है, सिंपल, एकदम सिंपल। क्वांटम नंबर्स ज्यादा डीप नहीं, लेकिन हाँ पता होना चाहिए। कहीं nda का 2008 का पेपर देख लोगे तब जाके तुम्हें पता चलेगा कि नाइट्रोजन की valence electronic configuration quantum number के हिसाब से पूछी गई थी।
N H two N P three करके। तो जो केमिस्ट्री वाले बच्चे हैं वो इस चीज को रिलेट कर पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं, क्यों भाई, है ना। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में क्वांटम नंबर्स का अच्छा खासा बोलबाला है, रेडियो एक्टिविटी का बोलबाला है, डिस्कवरीज का बोलबाला है, और तो और जैसे जो फ्यू टर्म्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, आइसोटोप्स, आइसोटोन्स, आइसोबार्स, आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स, इन सब पर क्वेश्चन बहुत लपक के आए हैं। सिंपल बेसिक टाइप के questions like atomic number, atomic mass, number of proton, number of neutron, number of electron, ये सब निकालने को बहुत पूछा गया है। तो अगर आप atomic structure as a whole chapter देखो तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है आप लोगों के लिए, है ना बेटा? वेरी गुड। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर को हम लोग क्या करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, और जो टॉपिक्स मैंने इस, ये इसके अंदर बोले हैं उसको तो जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। Secondly periodic table, periodic tables पे अगेन किसने क्या डिस्कवर किया, साइंटिस्ट के कुछ नाम्स, कुछ बेसिक थ्योरी जो हम लोग नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ में छोड़ देते हैं वो हमको करनी है। मतलब पीरियड ग्रुप कैसे निकालेंगे, ये एलिमेंट कहाँ है, है ना। इन लोग इलेवन ट्वेल्थ पे आते आते सोचते हैं अरे इससे कहाँ क्वेश्चन आएगा, nda वहीं से क्वेश्चन देगा, nda वहीं से क्वेश्चन देगा। Periodic properties important role play करती हैं, लेकिन उसमें ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना है। जैसे हम लोग इलेवन ट्वेल्थ में पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में बहुत डेप्थ में जाकर खेल खेलते हैं, इतना डेप्थ में नहीं खेलना है, हाँ, लेकिन पता होना चाहिए, आइडिया पूरा होना चाहिए। और ये चीज बच्चे के लेवल पे पहचान लेना कि कितना पढ़ें और कितना ना पढ़ें, फिर उसके लिए आपको हमारी जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। तो ये हमने आपको बता दिया पीरियोडिक टेबल में पीरियोडिक प्रॉपर्टीज बहुत ज्यादा डीप नहीं, लेकिन हाँ आनी चाहिए, आनी चाहिए। और इसका शुरुआती तौर इंट्रोडक्शन, ग्रुप, पीरियड, कितने में क्या डिवाइडेड है, किस साइंटिस्ट ने क्या बोला, क्या योगदान दिया, सब कुछ। केमिकल बॉन्डिंग, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर, इसमें स्ट्रक्चर के बारे में पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट थ्योरीज पता होनी चाहिए। और फिर से इस चैप्टर को नाइन टेंथ के लेवल पे ही रख के शांत हो जाना। ज्यादा इलेवेंथ में घुसोगे तो बहुत ज्यादा चीजें मिलेंगी, हाइब्रिडाइजेशन मिल जाएगा, एमओटी मिल जाएगा, वीबीटी मिल जाएगा, तो उस पर बेस क्वेश्चन नहीं आता है, देखा नहीं गया है, ठीक है, देखा तो नहीं गया है। बेसिक ऑर्गेनिक, बेसिक ऑर्गेनिक मतलब जैसे आईयूपीएसी कर लिया, अब इस बार जैसे हाल ही में जो nda का पेपर हुआ था 2022 में, उसमें आपका आइसोमेरिज्म पे क्वेश्चन आ गया, तो isomer basic level, IUPAC basic level पे खेलना है। Non metal and its compound, paper tough नहीं आएगा, लेकिन पेपर का कोर्स इस तरह से डिजाइन है कि बच्चा ये पढ़ ले, ये भी पढ़ ले, ये भी पढ़ ले, ये भी पढ़ ले, तो उसमें आ जाती है दिक्कत। तो ये है मेन इंफेसिस जिसपे आपको करना है। Non metal and its compound, ये प्योरली, अब देखो ये सेक्शन हो गया समझने वाला, ये सेक्शन पूरा हो गया रटने वाला, इसीलिए ये चार एक जगह लिखें, ये चार एक जगह लिखें। इसमें बेटा आपको लर्न करना है, लपक के लर्न करना है, एक एक चीज याद होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट केमिकल फॉर्मूलाज याद होने चाहिए। वॉशिंग सोडा का केमिकल फॉर्मूला पूछ सकता है, पोटैश एलम का पूछ सकता है, है ना, ब्लू विट्रियोल क्या होता है। तो इस तरह से कुछ केमिकल फॉर्मुलेज आपको याद करने हैं, उनकी कुछ प्रॉपर्टीज याद करनी है। इनकी प्रॉपर्टी पे भी क्वेश्चन आ चुका है, वाटर क्रिस्टलाइजेशन पे भी क्वेश्चन आ चुका है, पहले भी आया और अभी इस साल में भी आया है। तो ये चीजों पे ध्यान रखो कि अगर मान लो केमिस्ट्री में तुम्हें लर्न करने वाली चीज आ जाए तो उससे तुम बोर ना हो जाओ कि अरे नहीं यार ये तो लर्न करने वाली चीज है, हमको तो समझ में वाला ज्यादा आता है। ये सब बहानेबाजी नहीं चलेंगी। पढ़ना है तो भाई पढ़ना है। अब कुछ चीजें होती हैं जो भाई रटने वाली हैं तो रटो, क्या कर सकते हैं, रटना है भाई, है ना। केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में मतलब फर्टिलाइजर्स के बारे में, ड्रग्स के बारे में, मेडिसिन के नाम, ये सब याद करना है, ठीक है। ये प्योर क्लास ट्वेल्थ का केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ नहीं लिख रहा हूं, लेकिन हाँ उसमें भी काफी सारी चीजें मिलती जुलती हैं। ड्रग्स हैं, मेडिसिन है, फर्टिलाइजर्स हैं, विटामिन का चार्ट है एक आता है जो कि बायोमोलिक्यूल से रिलेटेड है, वो सब मैं इसमें कवर करवा देता हूं केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में। बेसिक्स ऑफ इनऑर्गेनिक, जो तुम लोग बेसिकली यहाँ पे कह सकते हो कि S P D F block elements की जो प्रॉपर्टीज है ना, उसको ध्यान से देख लेना। ये तो बता ही दिया कि इलेवन ट्वेल्थ के फ्यू टॉपिक्स ऊपर ऊपर से। और पढ़ते समय you have to be consistent. ये नहीं कि केमिस्ट्री में हफ्ते में अगर तुमने मान लो तीन दिन प्लान किया कि हमें तीन दिन पढ़ना है तो तीन दिन पढ़ो, ठीक है। चार दिन पढ़ना है, चार दिन आधा आधे घंटे पढ़ो, लेकिन पढ़ो। उससे क्या होगा तो आप टच में रहोगे। भले हाफ एन आवर पढ़ो, लेकिन चार दिन पढ़ो कम से कम, तीन से चार दिन। हाफ एन आवर अभी स्टार्टिंग से पढ़ो, फिर जब थोड़ा सा एक डेढ़ दो महीने पहले की कहानी आ जाए, एक डेढ़ महीने पहले की कहानी आ जाए, तो फिर डेली एक एक घंटा देना चालू कर देना। क्योंकि मैं जानता हूं आपके पास बहुत कुछ पढ़ने को है, और बारह से पंद्रह क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि बहुत कम है, अच्छा खासा लेवल मेंटेन रखता है। सबसे इंपॉर्टेंट स्टार मार्क में देखो मैंने क्या लिखा है, कोई भी टॉपिक पढ़ो उसके पीवाईक्यू जरूर देखो और पीवाईक्यू जरूर करो, जिससे ये आइडिया हो जाए तुम क्या सही डायरेक्शन में जा रहे हो। क्योंकि कभी कभार चैप्टर पढ़ने से पहले मैं सजेस्ट करूंगा कि पीवाईक्यू जरूर देखो। क्यों यार, हम पता चले एक्स वाई जेड चीजें पढ़ते ही जा रहे हैं, डीप में जाते ही जा रहे हैं, करते ही जा रहे हैं, और पता चले उससे क्वेश्चन ही नहीं आते हैं। या एक ऐसी चीज जिसको हम सोच रहे हैं यार ये बहुत टफ है, ये तो नहीं आएगी, हम छोड़ देते हैं, पता चले उससे क्वेश्चन भर भर के आए हुए हैं। तो just keep an eye on the PYQs की क्या पूछा गया है, तो उससे ये अंदाजा हो जाएगा कि क्या पूछा जा सकता है, और उससे क्या क्लियर होगा कि तुम क्या कर रहे हो और तुम्हें क्या नहीं करना चाहिए। समझे बेटा? तो पढ़ते रहिए। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।
जय हिंद बच्चों, डिस्कस करने जा रहे हैं आप सभी से कि NDA एग्जाम के लिए फिजिक्स को पढ़ने की क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है। जैसा कि आप सब जानते हैं फिजिक्स लगभग 100 नंबरों के आसपास आती है, यानी 25 क्वेश्चन, और कभी इससे ज्यादा भी हो जाते हैं और कभी ये 22-23 पर भी रुक जाता है। एक बार तो 18 भी थे, है ना, लेकिन मैक्सिमम 27 भी गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि एक वेरिड रेंज है और उसी के हिसाब से मार्क्स जो बनेंगे आपके वो लगभग 80 से 100 के बीच में बनते हैं, 100 मैक्सिमम है, ठीक है ना।
ओके, तो फिजिक्स के जितने भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं, वो सारे मैंने पीछे लिख दिए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो फिजिक्स के अंदर काइनेमेटिक्स सबसे पहले आता है। काइनेमेटिक्स क्या होता है सर? जो आपने क्लास नाइन्थ के अंदर बेसिक पढ़ा था और इलेवंथ अगर आपने नहीं भी पढ़ी तो भी कोई बात नहीं, इलेवंथ में मोशन की स्टडी को काइनेमेटिक्स कहते हैं। तो मोशन इन वन डी यानी स्ट्रेट लाइन मोशन, जिसके अंदर आप एक्सेलरेटेड मोशन पढ़ते हैं, फ्री फॉल पढ़ते हैं, उसके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करनी बहुत जरूरी है, तभी आप पेपर के अंदर उसको कॉन्फिडेंटली अटेम्प्ट कर पाओगे। तो वन डी, उसके बाद टू डी। टू डी कितना पढ़ना है सर? तो टू डी बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना भैया आपने, है ना, टू डायमेंशनल मोशन बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना आपने, लेकिन थोड़ा बहुत पढ़ना, जैसे सर्कुलर मोशन, जैसे प्रोजेक्टाइल मोशन के सिर्फ फॉर्मूले फॉर्मूले आप लोग पढ़ जाइए, और थोड़ी बहुत बेसिक वेक्टर्स की नॉलेज आपको चाहिए, ठीक है। Dot product, cross product, vector addition और सब्ट्रैक्शन, ये, ये सिंपल अलजेब्रा जो होता है वेक्टर का, वो आपको आना चाहिए करना। इसके बाद बात करते हैं दो बड़े ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की, बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट्स की, एनएलएम और डब्ल्यूपीई। एनएलएम का मतलब है न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, जिसके अंदर तीन लॉज आते हैं न्यूटन के, और उन पर उनकी एप्लीकेशंस आती है। न्यूमेरिकल बहुत कम देखने में आया इस जगह से, लेकिन हाँ एप्लीकेशन थोड़ी ज्यादा देखने में आती है, जैसे इनर्शिया, जैसे मोमेंटम, जैसे मोमेंटम का चेंज, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, ये सारी बातें एनएलएम के अंदर पढ़ाई जाती हैं। उसके बाद वर्क, पावर एंड एनर्जी, इसमें यूनिट्स का खेल जो है वो ज्यादा खेला जाता है nda के द्वारा, ठीक है ना। Concept obviously conservation of energy वाला जो है वो उस पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन इसके अलावा जो चीजें हैं वो यूनिट्स के साथ बहुत ज्यादा खेलता है इन, इन, इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर, ठीक है ना। तो आपने यूनिट्स का खास ध्यान रखना है, किसकी यूनिट जूल है, किसकी कैलोरी है, किसकी अर्ग्स है, किसकी किलोवाट आवर है, ठीक है ना। एनर्जी, कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी जो होती है वो किलोवाट आवर होती है। तो इस तरह की काफी सारी चीजें वर्क पावर एनर्जी के अंदर आपने सीखनी है, साथ ही साथ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का लॉ और उसकी एप्लीकेशंस। बात करते हैं ग्रेविटेशन की। सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट जो देखी गई है ऑप्टिक्स के बाद वो ग्रेविटेशन देखी गई है, ठीक है ना। और ग्रेविटेशन आपको तभी समझ में आएगी जब आप न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन और थोड़ा बहुत वर्क पावर एनर्जी अच्छे से समझते हो, तो उसके बाद आप ग्रेविटेशन के क्वेश्चंस कर पाओगे। तो ग्रेविटेशन को आपने अच्छे से पढ़ना है। किन्हीं किन्हीं सालों में यह भी देखा गया है कि इसके ऊपर चार चार पांच पांच क्वेश्चन भी आए हुए हैं, और किन्हीं किन्हीं सालों में इस पर एक या दो क्वेश्चन आए हैं, लेकिन हाँ मिनिमम एक से दो और मैक्सिमम पांच से छह क्वेश्चन भी केवल इस यूनिट पर पूछे जा सकते हैं। केपलर लॉज ऑफ मोशन भी आपने पढ़ना है, Kepler laws of planetary motion भी आपने पढ़ना है, वो भी इंपॉर्टेंट है, उस पर भी क्वेश्चंस पूछते हैं ग्रेविटेशन के अंदर। इसके बाद बात करते हैं ऑप्टिक्स की। सबसे बड़ी यूनिट ऑप्टिक्स है, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं, लेकिन पिछले दो सालों के अंदर कुछ क्वेश्चन कम रहे हैं, लेकिन उससे पहले काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं। सात से आठ क्वेश्चन केवल ऑप्टिक्स ऑप्टिक्स के ही पूछे जाते हैं, जिसके अंदर रे ऑप्टिक्स और थोड़ा बहुत वेव ऑप्टिक्स, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत, जो टेंथ को टच करता है और कहीं कहीं जाकर के हल्का फुल्का बात करता है फ्रीक्वेंसी की, वेवलेंथ की, वेलोसिटी ऑफ लाइट के रिलेशन की, बस इससे ज्यादा ऑप्टिक्स में वेव ऑप्टिक्स नहीं पूछी जाती, लेकिन रे ऑप्टिक्स काफी पूछी जाती है। न्यूमेरिकल कम देखा गया है, लेकिन रे डायग्राम्स पर बेस्ड क्वेश्चन, उनकी applications, concave mirror, convex mirror, concave lens, convex lens के यूजेस बहुत पूछे गए हैं और उनके केसेस यानी रे डायग्राम्स की प्रैक्टिस आपको आनी चाहिए। मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है, उसके बेस्ड नेचर कैसे लिखते हैं इमेज का, वो सारी बातें इंपॉर्टेंट है ऑप्टिक्स चैप्टर के अंदर। लास्ट हम लोग चलते हैं बेसिक अप्लायंसेस और इंस्ट्रूमेंट पर।
जैसे एलईडी की फुल फॉर्म पूछ लेगा, एलईडी किस पर वर्क करती है वो पूछ लेगा, साइफन क्या होता है, साइफन किस पर वर्क करता है, पेंडुलम क्या बेसिक प्रिंसिपल क्या है वर्क करने का, क्या एनर्जी से क्या एनर्जी कन्वर्ट होती है, ऐसे ऐसे छोटे छोटे अप्लायंसेस जो हमारे आसपास देखने में आते हैं उनके ऊपर क्वेश्चन बेटा पूछा जाता है। तो इसलिए आपने बेसिक अप्लायंसेस वाला लेक्चर नहीं छोड़ना और इंस्ट्रूमेंट वाला लेक्चर नहीं छोड़ना। साथ ही साथ कुछ आपने नहीं करना तो वो ये है कि आपने कोई डेरिवेशन नहीं करनी, किसी डेरिवेशन की प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, इतना टाइम भी आपके पास नहीं है। कोई प्रूफ आपने नहीं करना किसी भी फॉर्मूले का, ठीक है ना, किसी भी क्वेश्चन को डिराइव करना, किसी भी फॉर्मूले का प्रूफ करना, ये आपको यहां पर टाइम वेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। इतना टाइम नहीं होगा आपके पास कि आप डेरिवेशन करने के लिए बैठो फॉर्मूलों की, ठीक है ना। और लास्ट में मैंने जो लिखा वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि NDA पेपर सिंपल है फिजिक्स का, उतना टफ नहीं है जितना जेई लेवल पर या नीट लेवल पर पूछा जाता है, लेकिन हां बेसिक लेवल पर भी आपको मैथमेटिकल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए यूनिट्स को लेकर के, ठीक है। तो यूनिट्स इंपॉर्टेंट है, केवल यूनिट्स पर, डायमेंशंस पर ही दो से तीन क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं घुमा फिरा करके, ठीक है ना। तो ये आपका कुछ पैटर्न रहता है फिजिक्स के एग्जाम का, तो उसी के बेसिस पर मैं ये स्ट्रेटेजी आपके सामने लेकर के आया हूं। अगर कभी कुछ नहीं पढ़ने का मन करे तो कम से कम इतना तो कर ही जाना भाई, आराम से आप 16 से 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे फिजिक्स के। चलिए मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।